हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? आप सबको मेरा नमस्कार। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी पालक पनीर की रेसिपी, जो कि बहुत टेस्टी है। आप देख ही सकते हैं, बहुत ही यमी है। बहुत टेस्टी रेसिपी मैंने बनाई है। शायद आपने पहले इस तरह से पालक पनीर नहीं बनाई हो। अगर आपने नहीं बनाई है तो चलो मेरे साथ बनाते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और यहाँ पर मैंने दो बंडल पालक लिए हैं और इसको मैंने अच्छे से पानी से धो दिया है। मैंने इसको तीन चार बार पानी से धो लिया था और मैंने यहाँ पर एक बर्तन में पानी को गर्म कर दिया है और पानी अच्छे से बॉईल हो गया है और इसमें डाल रही हूँ मैं ये पालक। तो मुझे पालक को ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, लगभग मैं पालक को तीन मिनट तक बॉईल करूँगी जिससे ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। और मैं इसको ढक के बॉईल करूँगी और तीन मिनट हो गए हैं और पालक बॉईल हो गया है। मैं गैस को कर दूँगी बंद। तो अब मैं इसको ठंडे पानी में डाल दूँगी, बिल्कुल ठंडे पानी में, जिससे कि इसका कलर बिल्कुल भी ना जाए, अच्छे से इसका कलर बना रहे। तो यहाँ पर मैंने ठंडे पानी में पालक को डाल दिया है, अच्छे से मैंने डुबो लिया है। और पालक को ठंडा होने के बाद मैं इसको ट्रांसफ़र करूँगी मिक्सी के जार में और हम इसकी अच्छी सी प्योरी बना के तैयार कर लेंगे। और मैंने इसको तैयार कर दिया है और अब मैं कढ़ाई को रखूँगी गैस में। और कढ़ाई में डाल दिया है मैंने तेल और अब मैं डालूँगी सबसे बेसिक चीज़ जो कि है जीरा, जो कि हम लगभग सभी सब्जियों में डालते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा जीरा डाल दिया है और अब मैं डाल रही हूँ दो बारीक कटे हुए प्याज और अब मैं इसको अच्छे से चला दूँगी। और साथ ही इसमें ऐड करूँगी मैं एक चम्मच अदरक और लहसुन। एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और मैं इसको करछी से अच्छे से चला दूँगी और इसको मैं अच्छे से ब्राउन होने तक पकाऊँगी कि जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए तब तक इसको पकाऊँगी। और इसका कलर चेंज हो गया है बहुत अच्छे से और साथ ही इसमें ऐड कर रही हूँ मैं दो टमाटर की प्योरी। आप चाहे तो टमाटर को काट के भी डाल सकते हैं और अब मैं इस सबको अच्छे से मिक्स करूँगी। और फ्रेंड इसी टाइम मैं इसमें ऐड करूँगी मसाले। तो यहाँ पर मैंने डाला है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। और मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब मैं इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर दूँगी। और मिक्स करने के बाद मैं मसालों को अच्छे से पकाऊँगी। मीडियम फ्लेम पे मैं मसालों को पकाऊँगी। और फ्रेंड मसाले हमारे अच्छे से पक गए हैं, मसालों ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। और अब इसी टाइम मैं इसमें ऐड करूँगी पालक की प्योरी और इसको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना, पालक की प्योरी नहीं बनाते हैं और वो ऐसे काट के पालक को डाल देते हैं। इससे तो बहुत अच्छा बनता है, लेकिन इसको पकाने में काफ़ी टाइम लगता है, बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। और प्योरी बनाने के बाद पालक को पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और अभी मैंने इसको अच्छे से मिला दिया है और अब मैं इसको लगभग चार से पाँच मिनट तक अच्छे से इसको पकाऊंगी।
और फ्रेंड, पालक को पकाते लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं और अभी इसी समय मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दही। और दही डालने के बाद मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। तो दही डालने से क्या होगा ना, इसमें अच्छा सा टेस्ट आएगा। और हमें दही सिर्फ दो चम्मच ही डालना है, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा डालने से इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। और दही डालने से और क्या होगा कि इसका जो कलर है वो बना रहेगा अच्छे से। और इसको मैं लगभग दो मिनट तक अच्छे से पकाऊंगी। और दो मिनट हो गए हैं, पालक बहुत अच्छे से पक गया है। और अब मैं इसी समय इसमें ऐड करूँगी पनीर। और यहाँ पर मैंने लगभग 250 ग्राम पनीर लिया है और इसको मैं अभी इसमें ऐड करूँगी। और ऐड करने के बाद मैं इसको अच्छे से चला दूँगी, करछी से अच्छे से मैं इसको मिक्स कर दूँगी। और पनीर डालने के बाद मैं मीडियम फ्लेम पर लगभग पनीर को दो मिनट तक पकाऊंगी, जिससे कि मसालों के साथ और पालक के साथ पनीर बहुत अच्छे से पक जाए। और उसके बाद ही मैं इसमें ऐड करूंगी पानी। तो अभी लगभग दो मिनट हो गए हैं और पनीर अच्छे से पक गई है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक गिलास पानी। तो पानी आप अपने हिसाब से ही डालिए, अगर आप चावल के साथ बना रहे हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा डालिए और अगर आप रोटी के साथ बना रहे हैं तो आप कम ही डालिए। आपको जिस तरह से ग्रेवी चाहिए आप उसी हिसाब से पानी डालिए। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी ही इसमें डाला है और पानी डालने के बाद मैं इसको पकाऊंगी थोड़ा देर के लिए। तो मैं यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर ही इसको पकाने वाली हूँ। थोड़ा लगभग मैं इसको दो से तीन मिनट तक पकाऊंगी, जिससे कि पनीर हमारी अच्छे से पक जाए। और ये देखिए फ्रेंड, दो से तीन मिनट हो गए हैं और पनीर अच्छे से पक गई है। तो अभी पनीर बिल्कुल खाने के लिए रेडी है, बहुत अच्छी पनीर बनी है। और फ्रेंड, अब मैं पनीर को करूँगी सर्व। तो ये देखिए बहुत टेस्टी पनीर बनी है। तो आप भी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको पनीर की ये रेसिपी कैसे लगी है। और फ्रेंड, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं आपको अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।